Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Good morning बच्चों, सभी लोग का स्वागत है आज की क्लास में, जो कि जैसा हम लोग हर हफ्ते आप लोगों से मिलते हैं all India speed test discussion को लेकर। तो इस बार नंबर है ST number 33A, जिसके मैथ्स के सेक्शन को आज हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। हम्म, होप सो आप लोग प्रीवियस एसटी को देख रहे होंगे। हम्म, प्रीवियस एसटी को देख रहे होंगे, उसका सॉल्यूशन आपके लिए फ्रूटफुल हो रहा होगा। तो कैसा लग रहा है आप लोग को इस speed test का डिस्कशन? आप वीडियो के बाद कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और इसके इम्प्रूवमेंट के लिए अगर कोई सजेशन हो तो वो भी आप ज़रूर हमसे शेयर कर सकते हैं। तो चलिए आज के डिस्कशन की शुरुआत करते हैं। हम्म, तो चेक करते हैं। ये पहला क्वेश्चन, होप सो सभी लोगों ने speed test दिया होगा। हम्म, देखिए, what will come in place of the question mark in the following question. ये आपका सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है। तो आप 30 से डिवाइड करिए, 30 से डिवाइड करेंगे 450 को तो 15 बढ़ जाएगा, ठीक है ना। और 15 का स्क्वायर कर लेना है, तो 15 का स्क्वायर कितना आ जाएगा, देखो ये 15 है, 450 को 30 से डिवाइड किया 15 है, और 15 का स्क्वायर कितना हो गया 225। और माइनस में क्या करेंगे बेटा, 12 का स्क्वायर कितना 144, बराबर क्वेश्चन मार्क की जगह एक्स लिख दिया। अब यहाँ से माइनस कर लीजिए तो 5 माइनस 4 1 हो जाएगा, 2 माइनस 4 हो जाएगा माइनस 2 यानी 8, और 1 माइनस 1 0, तो एक्स स्क्वायर बराबर 81। तो यहाँ से एक्स बराबर प्लस माइनस 9 यानी हम लोग 9 रख देंगे, प्लस माइनस 9 यानी क्या रख देंगे, 9 रख देंगे। तो यानी क्या आ जाएगा, रूट ओवर 9 ऑप्शन में दिया है वो होगा कि 9 होगा। तो यहाँ पे हम क्या देंगे आंसर बेटा, नन ऑफ these, ठीक है ना। आंसर क्या देंगे, नन ऑफ these. अगर x बराबर होता तो हम 81 आंसर देते, अगर आंसर क्या होता x बराबर होता तब 81 देते। तो x बराबर कितना हो जाएगा बेटा, 9 हो जाएगा, ठीक है। आगे चलें हम लोग, ये तो सिंपल सा था, जो क्वेश्चन ओरल हो रहे हैं उसको ओरल करिए, ठीक है ना आप लोग। लेकिन हम यहाँ तो पूरा लिख के आपको बताएंगे ना, ठीक है, सारी चीज़ें। चलिए अगला वाला प्रश्न देखते हैं। तो इसमें क्या है, what will come in place of the question mark. यहाँ पर भी आपका क्या है, सिंप्लीफिकेशन है। यहाँ पे आप लोग घातांक का नियम लगा दीजिए, क्योंकि यहाँ पर क्या है बेटा, यहाँ पे हमें दिख रहा है कि 0.3, यहाँ पर 0.3 का पावर अननोन यानी x है, तो सबको 0.3 में एक्सप्रेस करिए। तो ये तो 0.3 का पावर 6 है, और इसके पहले वाला 0.3 का होल स्क्वायर है, फिर उसका स्क्वायर है, और ये 0.3 के क्यूब का होल स्क्वायर कर लीजिए। यहाँ मल्टीप्लाई है, वहाँ डिवाइड है, ठीक है ना। अब बेटा आपको एक घातांक का नियम मालूम है कि a to the power m whole power n होगा तो पावर आपस में क्या हो जाता है, मल्टीप्लाई हो जाता है। तो पावर को क्या कर लीजिए, आपस में मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो ये कितना हो जाएगा 0.3 तीन दूनी छः, दिस इम्प्लाइज, और इन टू ज़ीरो पॉइंट थ्री दो दूनी चार, और ये डिवाइडेड बाई 0.3 का पावर छः बराबर 0.3 का पावर एक्स। अब सबका बेस बेटा सेम हो गया ना, तो अगर जब बेस सेम होता है तो मल्टीप्लाई में पावर ऐड हो जाता है, मल्टीप्लाई में पावर ऐड हो जाता है, और डिवाइड में पावर क्या हो जाता है, सब्ट्रैक्ट हो जाता है, a to the power m minus n. तो यही यहाँ पे कर लीजिए, सबका बेस सेम है, लेफ्ट टू राइट में सब अरेंज्ड है। तो 0.3 is equal to 6 multiply की वजह से प्लस और डिवाइड की वजह से माइनस और 6, अब बराबर 0.3 का पावर एक्स। अब यहाँ पे 6 और 6 कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा 0.3 का पावर 4 बराबर 0.3 का पावर एक्स। और एक आपको मालूम होगा कि अगर a to the power m और a to the power n अगर ये बराबर है, तो इस इक्वालिटी को होल्ड करने के लिए बेस के साथ साथ पावर को भी सेम होना जरूरी है, तो m बराबर n हो जाता है। तो इसको आप यहाँ यूज़ कर लेते हैं, कर लीजिए। तो बेस सेम है तो पावर भी क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। X is equal to कितना आना चाहिए, 4 आना चाहिए। तो x is equal to कितना आ जाएगा, 4 आ जाएगा, ठीक है ना। चेक कर लीजिए, कहीं मिस्टेक हो तो एक बार देख लीजिए आप लोग, ठीक है ना। ओके, तो स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें बता दी गई हैं इसमें, ठीक है ना, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। सीखने पे जोर दीजिएगा आप, बाकी आप अपनी लर्निंग के हिसाब से जितने स्टेप स्किप कर पाए that is the short tip for you, ठीक है ना। पहले एक्सप्लेनेशन, पूरी जानकारी होनी चाहिए, वो ज़रूरी है पहले, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप चेक करते हैं, तो यहाँ क्या है बेटा, what will come in place of the question mark in the following question. तीन से दो बटा तीन इंटू चार से एक बटा तीन इंटू एक से चार बटा सात डिवाइडेड बाई ग्यारह बटा बारह। तो सबके मिक्स रख, क्योंकि मल्टीप्लिकेशन का केस है तो यहाँ पर आप ऐसे नहीं कह सकते तीन प्लस दो बटा तीन, क्योंकि बाहर मल्टीप्लाई है। तो बेस्ट तरीका क्या रहेगा, आप इसको फ्रैक्शन में बदल लीजिए ए बाई बी फॉर्म में। तो तीन तरीके के नौ, नौ दो ग्यारह हो जाएगा, ये ग्यारह बटा तीन हो जाएगा, चार तीन बारह, बारह एक तेरह, तेरह बटा तीन हो जाएगा, और एक से चार बटा सात, सात एक कम सात, सात ग्यारह बटा सात हो जाएगा, और डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करो तो ये बारह बटा ग्यारह हो जाएगा, इज इक्वल टू भी क्वेश्चन मार्क आ गया। अब जितना भी सिंप्लीफाई हो सकता है उसको करिए। अच्छा, मल्टीप्लाई लिखना था ना यहाँ, हमने परसेंट का साइन लिख दिया, या मल्टीप्लाई, तो ग्यारह बटे बारह को बारह बटा एक कर दिया, तो जो कैंसिल हो रहा है उसको आप कैंसिल करिए। इलेवन यहाँ से कैंसिल हो रहा है, तीन से चार बार यहाँ हो रहा है, और कुछ देख लो तो कुछ है नहीं है। तो अब यहाँ पे आप इसको मल्टीप्लाई करिए और क्वेश्चन मार्क बराबर लिखिए, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो ग्यारह गुणे तेरह गुणे चार, तो ये तेरह, तो ग्यारह गुणे तेरह करेंगे तो कितना हो जाएगा बेटा तीन, तीन एक चार, एक सौ तिरालीस, और इसमें चार मल्टीप्लाई कर दो, तो इसमें चार मल्टीप्लाई करोगे चार सौ, इसमें चार मल्टीप्लाई करोगे सोलह, एक सौ साठ और चार तीन बारह, तो ये हो जाएगा दो सात और पाँच, ये हो जाएगा पाँच सौ बहत्तर बटे में कितना होगा बेटा इक्कीस हो जाएगा, सात त्रिक इक्कीस हो रहा है ना, बटे में इक्कीस हो जाएगा। ओके, पाँच सौ बहत्तर बटे में क्या हो जाएगा बेटा इक्कीस हो जाएगा। अब यहाँ से सब में देखो इक्कीस तो है ही, लेकिन जाएगा कितनी बार ये आपको चेक करना जरूरी है। सब में टू पहली बार, पहले तो टू आ ही रहा है क्योंकि इक्कीस दूनी बयालीस होगा, तो इक्कीस दूनी बयालीस कर लो पहले आप, ठीक है ना, इक्कीस दूनी बयालीस। अब बयालीस होने के बाद आठ सात पंद्रह, तो एक सौ बावन हो जाएगा। अब इक्कीस का टेबल ऐसा पढ़ो, ठीक है ना, कि एक सौ बावन हो जाए उससे कम रहे, तो इक्कीस छः करेंगे अगर तो सत्ते एक सौ चौवन होता है, तो छः छः बार जाएगा, छः बार जाएगा, तो छः बार में कितना हो जाएगा, छः दूनी बारह, एक सौ बत्तीस, ज़्यादा बचेगा। अगर सात बार ले जाएं तो नहीं, सात बार ले जाओ इसको, सात बार ले जाओ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो सात बार अगर ले जाएं तो एक सौ बावन वो हो गया और एक सौ बयालीस, दस, हम्म, दस बटे इक्कीस। एक बार और चेक कर लो, तो एक बार और चेक कर लो, इक्कीस दूनी बयालीस, आठ सात पंद्रह, एक सौ बावन, इक्कीस सत्ताईस, सात दूनी चौदह, एक सौ सैंतालीस, एक सौ सैंतालीस, तीन दो पाँच, पाँच बटे इक्कीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा बेटा, पाँच बटे इक्कीस हो जाएगा, शेषफल पाँच बचेगा, ठीक है ना। तो ये ऑप्शन में कौन सा आ गया बेटा, आ, ये सेकंड वाला, सॉरी सत्ताईस पाँच बटा इक्कीस, ये थर्ड वाला, ठीक है बच्चों। ओके, और थोड़ा सा वही है, डिवीजन पे ध्यान देना है बस, ठीक, वहाँ पे गड़बड़ी ना हो आपके बच्चों। अगला वाला हम लोग चल सकते हैं अब बच्चों, तो नेक्स्ट वाला देखा जाए। ये भी देखो मल्टीप्लिकेशन का केस है ना, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ थोड़ा सिंप्लीफाई हो रहा है, पाँच से इसको काट देंगे तो पाँच सौ हो जाएगा, ठीक है, नहीं कितना हो जाएगा पाँच सौ। और कुछ कट रहा है, नहीं कट रहा है। अब आप करो, नहीं ये कट रहा है सेवन और सेवन कट रहा है, तो अब इसको आप लिख लीजिए, तो इसको लिखेंगे तो x into one by twelve into one by two बराबर कितना हो रहा है बेटा पाँच सौ। तो बारह दूनी चौबीस, चौबीस पंजे कितना होता है एक सौ बीस, और एक सौ बीस पे दो जीरो और लगा दीजिए तो x बराबर बारह हज़ार। तो x बराबर कितना हो गया बेटा बारह हज़ार हो गया। तो यहाँ पे हम लोगों ने बारह हज़ार कर लिया।
ठीक है, ओके क्लियर। चला जाए आगे, चेक करें अगला। नेक्स्ट, इसमें क्या है बेटा देखो तो, what will come in place of the question mark, फिर से वही क्वेश्चन है, सिंप्लीफिकेशन का ही। मेरे ख्याल से इस एसटी में आप लोग को सिंप्लीफिकेशन ज़्यादा देखने को मिल रहा है। हम्म, चलो देखते हैं इसका। तो 672, तो बेटा 24 से देख लीजिए तो 24 का स्क्वायर कितना हो जाता है 576, लेकिन ये 672 है और इंटू 18 है 153। मैंने तो एक काम करो ऐसे कर लो इसको 672, ठीक है ना, 672 into one upon twenty four into eighteen plus one fifty three, बाकी को कॉपी कर रहा हूँ, माइनस थ्री फोर्टी फाइव बराबर में क्वेश्चन मार्क। तो 8 से कट रहा है दोनों, तो आठ त्रिक चौबीस और आठ नवा आठ सत आठ अट्ठे चौंसठ, आठ अट्ठे चौंसठ तीन आठ चौके बत्तीस, और तीन से कितनी बार बेटा छः बार हो जाएगा। अब छः इसमें मल्टीप्लाई कर लीजिए तो, तो छः चौके चौबीस, छः अट्ठे अड़तालीस, दो पचास, पाँच सौ चार, और ये प्लस एक सौ तिरपन है बेटा, और माइनस कितना है 345, बराबर में क्वेश्चन मार्क है। अब इसको क्या कर लो, जोड़ घटा लो भाई, तो चार माइनस तीन, चार प्लस चार तीन सात माइनस पाँच दो हो जाएगा। अब पाँच माइनस चार एक हो जाएगा, पाँच छः, छः माइनस तीन तीन हो जाएगा। तो क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आ गया बेटा, 312 आ गया। तो क्वेश्चन मार्क की जगह आ गया 312। ओके ठीक है बच्चों, नेक्स्ट वाला चलें। हम्म, ये भी देखिए, ये भी मिक्स फ्रैक्शन है, तो मिक्स फ्रैक्शन है तो उसी तरीके से हैंडल करना है आपको इसे भी, ठीक है। चलिए चेक करते हैं इसे। तो 11 सही एक बटा तीन, चूँकि फिर से प्लस और माइनस का केस नहीं है, मल्टीप्लाई का केस है, तो आप मिक्स फ्रैक्शन को फ्रैक्शन में बदलिए। ग्यारह तीन तैंतीस, तैंतीस एक चौंतीस, चौंतीस बटा ये हो जाएगा तीन, मल्टीप्लाई ये चालीस और आठ अड़तालीस हो जाएगा। इसको देखो फर्दर भी काट सकते हो, अगर कट रहा है तो आप इसको कैंसिल करिए, दो से चार बार और दो से पाँच बार, आठ बटे दस को, ठीक है ना। अब आप मल्टीप्लाई कर लीजिए, ठीक है ना। अब आप मल्टीप्लाई करिए, पाँच चौके बीस, बीस चार चौबीस।
चौबीस बटा पाँच। और ये जो डिवाइड बाई क्वेश्चन मार्क है, इसकी जगह एक्स रख रहे हैं तो डिवाइड है तो मल्टीप्लाई करके वन अपॉन क्वेश्चन मार्क यानी एक्स कर दिए। और बाईस से दो बटा तीन को चेक कर लो, बाईस तिया कितना हो गया, छाछठ हो गया, छाछठ और दो कितना हो गया, अड़सठ, बाईस तिया कितना हो गया, सिक्सटी सिक्स, और sixty six plus two sixty eight divide by three, क्योंकि मल्टीप्लाई वगैरह का केस है तो इसलिए सब देखना पड़ेगा आपको। तो तीन से तीन यहाँ कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना, और थर्टी फोर टू ज़ा हो जाएगा कि नहीं, सिक्सटी एट, और टू से ये कितनी बार हो जाएगा, ट्वेल्व बार, ठीक है ना। तो x क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, ये x इधर हो जाएगा, x is equal to twelve by five, twelve by five, और ट्वेल्व को फाइव से काट दो, टू ज़ा और फोर ज़ा, तो टू पॉइंट फोर आ जाएगा। कितना आ जाएगा बेटा, टू पॉइंट फोर आ जाएगा। ओके, तो ये हो गया टू पॉइंट फोर, ठीक है ना बेटा। ध्यान देना, हर क्वेश्चन को आप एक मार्क्स के नज़रिए से देखना, कभी भी किसी क्वेश्चन को एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बात बोल रहा हूँ बेटा, कभी किसी क्वेश्चन को सिंपल या टफ कैटेगराइज करना ही नहीं है। हमेशा उसको एक मार्क्स के नज़रिए से देखिए और उसके प्रति उदार दृष्टिकोण रखिए, और ये रखिए कि ये हमारा एक नंबर है, एग्जाम में मुझसे इससे एक नंबर लेना है। अब चाहे वो सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन हो, चाहे सीरीज का हो, चाहे कोई वर्ड प्रॉब्लम हो, चाहे डीआई हो, तो हर चीज़ में आपको ध्यान रखना है बेटा, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट वाला। हम्म, तो ये भी थोड़ा सा घातांक के नियम से ही रिलेटेड है। हम्म, इसको अगर आप गौर करेंगे तो ये भी आपके घातांक के नियम से ही रिलेटेड है, ठीक है ना। ओके, चलिए चेक करते हैं बेटा। एक छोटा सा घातांक का नियम आपको मालूम होगा, कोई भी रियल नंबर हो, ध्यान दीजिएगा, कोई भी अगर रियल नंबर हो और उसका पावर जीरो है तो हमेशा वन होता है। कोई भी, कोई भी रियल नंबर हो, अगर उसका पावर कितना है बेटा, जीरो है तो हमेशा वन होता है, एनी रियल नंबर। बस ये बेस बेटा जीरो ना होने पाए, ये ध्यान रखना। एक्स आपका ये जो है जीरो नहीं है, बाकी एक्स क्या है, belongs to real number, belongs to x belongs to real number, ठीक है ना, x belongs to real number, ठीक है ना, हमेशा रियल नंबर के अंदर रहना चाहिए, ठीक है ना। ओके, तो यहाँ से क्या है अब, तो ये क्या हो जाएगा आपका, ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा, इस वाले पार्ट को देखिए तो ये एक रियल नंबर का पावर जीरो है तो ये वन हो जाएगा कि नहीं, ये वन हो जाएगा। तो इसको लिख देते हैं हम लोग बेटा वन, तो ये वन हो गया और प्लस है, ये देखो सिक्सटी फोर का power minus one by two है। तो एक और बात आपको मालूम होगी, अगर x का पावर माइनस वन है तो ये नीचे चला जाता है, ठीक है ना। तो इसको आप कर लीजिए वन अपॉन सिक्सटी फोर का power one by two, power one नहीं मतलब कोई भी पावर हो, यहाँ पे अगर माइनस में पावर है, अगर पावर एन है माइनस, तो ये नीचे चला जाता है, पावर वही रहता है, तो पावर वही रखा और उसको नीचे ले गया। अब ये क्या है, माइनस थर्टी टू ये प्लस, तो एक काम करते हैं, बारी बारी से करते चलते, थर्टी टू को क्या लिखेंगे, दो का पावर पाँच, और का पावर चार बटे पाँच बराबर क्वेश्चन मार्क। तो ये हो जाएगा वन प्लस, बेटा पावर वन बाई टू का मतलब क्या होता है, स्क्वायर रूट होता है ना। रिपीट करेंगे, पावर वन बाई टू का मतलब क्या होता है, स्क्वायर रूट होता है। हमेशा ध्यान रखिएगा, अगर आपका पावर वन बाई टू है तो ये स्क्वायर रूट ऑफ एक्स है, ठीक है ना। तो इसका स्क्वायर रूट हमें निकाल देना है बच्चों, ठीक है ना। इसका क्या करना है, स्क्वायर रूट निकाल देना है। तो चौंसठ का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, आठ अटे चौंसठ प्लस, अब यहाँ पे a to the power m whole power n, power multiply हो जाएगा जैसा कि पिछले में बताए थे, a to the power m whole power n है तो a to the power m into n हो जाता है। तो इसी को यहाँ लिख लेते हैं, तो ये बेटा कैंसिल हो जाएगा, तो माइनस टू का पावर फोर आ जाएगा, माइनस टू का पावर कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा और बराबर में एक्स। तो ये one plus one, one plus one by eight plus दो दूनी चार चौके सोलह बराबर एक्स हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा कितना, अब यहीं से आप देख लो, ये सोलह और एक कितना हो जाएगा, सत्रह हो जाएगा। मिक्स फ्रैक्शन में लिख लो तो सत्रह और बीच का प्लस साइन हाइड कर देते हैं, सत्रह सही एक बटा आठ आ जाएगा। तो ये आ जाएगा seventeen whole one by eight, option number one. Okay, सोलह और एक सत्रह हो गया, बीच का प्लस साइन हाइड कर दिया तो सत्रह से एक बटा आठ हो जाएगा बेटा। ओके, चलें अगला वाला। बाकी ये घातांक का नियम आपको सब ध्यान रखना है, जो कि हमने बारी बारी से यहाँ लिख दिया है, ठीक है ना, बारी बारी से यहाँ लिखा हुआ है आपका। ओके, चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट वाले पे। हम्म, नेक्स्ट ये यहाँ पे क्या है बेटा, यहाँ पे देखो तो इसको इसको अलग कर लो, ये दो बार है, ये तीन बार है, ये चार बार है और ये पांच बार है। दो दो चार एक पाँच, एक की कमी आ रही तो जोड़कर घटा देंगे और इसके बीच में प्लस साइन इंसर्ट कर दो, सेवेंटी सेवन प्लस सात सौ सतहत्तर प्लस, इसी तरह इसके बीच में प्लस इंसर्ट कर दो, इसके बीच में प्लस इंसर्ट कर दो और पॉइंट सेवन को साइड में कर लो, ठीक है ना। तो पॉइंट सेवन कितनी बार आ रहा है बेटा, अगर आप देखेंगे तो पॉइंट सेवन आ रहा है कितनी बार, एक दो तीन चार बार, तो इंटू फोर कर दो और क्या करो बेटा प्लस, अब क्या है सेवेंटी सेवन है और तीन बार सेवन है, चार बार सेवन है और पांच बार सेवन है। अगर शुरुआत एक सेवन की कमी पड़ रही तो सीरीज बन जाएगा, वो शॉर्ट वाला मेथड लगा लेंगे। तो एक हम प्लस यहाँ सेवन कर देते हैं, इसको दूसरे कलर से दिखा दिया जाए, एक प्लस सेवन हम यहाँ कर देते हैं, क्योंकि प्लस सेवन किया है तो इस सेवन को हम माइनस भी कर देते हैं यहाँ पर, ताकि एक्स्ट्रा जो सेवन आया है वो कट जाए, ठीक है ना। अब ये वाला एक आपका सीरीज बन गया।
ये वाला एक सीरीज आपका बन गया जो आप लोग जानते हैं, बताया गया होगा कल क्लास में तो हमने भी बताया है। तो ये हो जाएगा, इसको तो कर लो सात चौके अट्ठाईस, टू पॉइंट एट और प्लस क्या है सात कॉमन आ जाएगा और बाकी जोड़ोगे तो one two three four five, maximum पाँच बार है ना, दो दो चार एक पाँच और फिर माइनस सेवन कर लेंगे, ठीक है ना। तो इसको हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो टू पॉइंट एट प्लस, ठीक है ना, अब ये हो जाएगा सात पच्चे पैंतीस तीन, सात चौ सात पच्चे पैंतीस हो गया, सात चौके अट्ठाईस तीन इकतीस तीन, सात एक इक्कीस तीन चौबीस दो बारह, बारह सत्ते चौरासी पचासी छियासी, ये एट्टी सिक्स हो गया और माइनस का सेवन हो गया, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा कितना आपका, इसमें सेवन कर देंगे तो eight six four zero eight हो जाएगा, eight six four zero eight, zero eight में टू जोड़ दो वन जीरो और ये एट हो जाएगा, ठीक है ना। ये वाला eight six four one zero point eight, option number one, option number one के आ गया ना बेटा, ठीक है। तो ऐसे आप इसको सिंप्लीफाई कर सकते, सबको जोड़ लिया गया है, ध्यान देना यहाँ पे पॉइंट है बेटा, यहाँ पे पॉइंट है। पहले इसमें से पंद्रह में सात गया आठ हुआ, फिर आठ दो दस हो गया, यहाँ रख दिया और एट सिक्स फोर ऐसे ही है पॉइंट एट, ठीक है। इस तरह से जोड़ने घटाने आना चाहिए आपको, ठीक है ना। ओके, चला जाए आगे बच्चों। हम्म, तो ये वाला हमारा थोड़ा सा पॉइंट रहा कि हम एक प्लस सेवन और माइनस सेवन करके एक सीरीज बना लें, इससे हमारा काम हो जाएगा। और पॉइंट सेवन को चार बार लिख लिया गया है, ठीक है ना। इसको एक्सपेंड करेंगे तो seventy seven plus point seven, सात सौ सतहत्तर प्लस पॉइंट सेवन ऐसे चला जाएगा ये, ठीक है ना। चलिए आगे वाला चले बच्चों, नेक्स्ट वाला देखो, ये सिंपली घटाना ही है आपको, तो ले चलो उधर इसको, ठीक है ना। तो question mark is equal to eight six seven nine five minus seven five three two one plus six four one, ठीक है ना। क्योंकि ये माइनस ऑफ क्वेश्चन मार्क है ना, तो ये उधर जाएगा माइनस होगा, फिर सब में आप क्या करेंगे माइनस में दोनों तरफ मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस वाला प्लस हो जाएगा, प्लस वाला माइनस, माइनस वाला फिर प्लस हो जाएगा। अब जोड़ घटा दीजिए, ठीक है ना। तो easy question mark is equal to पाँच माइनस एक चार, चार एक पाँच, ठीक है ना जी। तो ये वाला तो कट ही गया, ठीक है। इसी तरह नौ माइनस दो सात, सात चार एक ग्यारह, ग्यारह का एक कैरी एक, ठीक है ना। कैरी कितना हो गया एक, सात एक आठ, आठ माइनस तीन पाँच, छः पाँच ग्यारह का एक कैरी एक, ठीक है ना, कैरी एक। अब नन ऑफ दीज आपको ये होगा छः एक सात, सात माइनस पाँच दो, तो यहाँ दो आ गया, ठीक है ना। और फिर आठ माइनस सात एक, एक, one two one one five, option number तीन, ठीक है। नन ऑफ दीज ना होता तो ऑप्शन यहीं पे आपका एलिमिनेट होता जाता, ठीक है ना।
ओके, क्योंकि नन ऑफ these भी है तो इसलिए पूरा करना पड़ा कि सारी डिजिट हैं कि नहीं है। ठीक है बेटा, ये समझ में आ गई बात ना। ये तो नन ऑफ these ना होता तो हम लोग ऐसे ऑप्शन एलिमिनेट करते थे डिजिट वाइज चेक करते करते। ठीक है ना, चलिए आगे चलते हैं और डिस्कस करते हैं। तो ये सब्ट्रैक्शन ठीक है सबके, एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन। अगला वाला देखिए यहाँ पे, what will come in place of the question mark, तो इसको यूज करना है। तो यहाँ पर बेटा जब आपने एस टी दी थी तो कैसे किया था इसको, इसका स्क्वायर किया होगा और इसका स्क्वायर किया होगा ना। हम्म, देखो बेटा ये क्या फॉर्मेट है, A square minus B square का फॉर्मेट है। तो ये क्या हो जाएगा, A square minus B square की आइडेंटिटी हमें मालूम है कि ये होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी, ये आइडेंटिटी होता है ना, तो इसको यूज कर लो। तो यहाँ पे क्या कर लेंगे, thirteen point seven eight plus four point five one इसी को A square minus B square और thirteen point seven eight minus four point five one. अब ये इज इक्वल टू क्या, क्वेश्चन मार्क की जगह एक्स रख दिया प्लस one sixty nine point five four. ठीक है ना, तो एक बार प्लस करिए और एक बार माइनस करिए, तो यहाँ पे हो जाएगा आठ और एक नौ हो जाएगा, सात पाँच बारह एक हो जाएगा और तेरह एक चौदह, चौदह अट्ठारह हो जाएगा। और यहाँ पे घटा लीजिए, तो घटाएंगे तो आठ माइनस एक सात हो जाएगा, सात माइनस पाँच दो हो जाएगा, तेरह में से चार गया नौ हो जाएगा, तेरह में से चार गया तो कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। और उसको उधर लाना है मल्टीप्लिकेशन के बाद, ठीक है ना, तो x प्लस इसको इधर चलो अभी रखे रहे, x plus one sixty nine point five four. अब भैया यहाँ पे अप्रॉक्स वैल्यू तो निकालने को बोला नहीं है, पूरी वैल्यू निकालनी है, तो मल्टीप्लाई तो करना ही पड़ेगा। ठीक है ना, इसको मल्टीप्लाई करना ही पड़ेगा। तो लंबा मल्टीप्लिकेशन है, इसको आप अवॉइड नहीं कर पाएंगे क्योंकि ऑप्शन ही ऐसे हैं। कुछ अच्छा बन जाता तो जल्दी हो जाता, क्योंकि पॉइंट तो एलिमिनेट हुआ ही नहीं है। ठीक है, तो चलो इसको कर लो, तो सेवन एट और ये, तो इसको अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो ध्यान दीजिएगा, अगर इसको ये काम कर लिया जाए, हाँ एक मिनट, इसको अगर काम कर लिया जाए, हम्म मल्टीप्लाई कर लेते हैं, मैं मल्टीप्लिकेशन लिख दे रहा हूँ, आप लोग करिएगा इसको, ठीक है ना। यहाँ मल्टीप्लिकेशन करना पड़ेगा बेटा, और कोई चारा नहीं दिख रहा है हमें। इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन मैं लिख देता हूँ, तो इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा ये, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन हमने लिख दिया one eighty nine point triple eight four, ठीक है ना। ये मल्टीप्लाई करना पड़ेगा बेटा आपको, क्योंकि यहाँ कोई ऑप्शन नहीं है। हम्म अप्रॉक्स भी नहीं कर सकते क्योंकि क्वेश्चन में अप्रॉक्स नहीं बोला है। अब उसको इधर ले आओ माइनस करने के लिए, हम्म बस एक मिनट, हाँ ठीक है। हम्म, मुझे मल्टीप्लाई करना होगा क्योंकि और कुछ तो दिख नहीं रहा है। लाओ हम लोग चलो मल्टीप्लाई करते हैं इसको। ठीक, वन एटीन, तो one eight two nine nine two seven, नौ सत्ते तिरसठ, अभी पॉइंट लगा लेंगे हम लोग, नौ सत्ते तिरसठ छः, सात दूनी चौदह छः बीस, सात आठ छप्पन दो अट्ठावन पाँच, सात पाँच बारह, और फिर नौ दूनी अट्ठारह एक, दो दूनी चार एक पाँच, आठ दूनी सोलह एक, दो एक तीन, फिर नौ नौ इक्यासी आठ, नौ दूनी अठारह आठ छब्बीस, दो, नौ आठ बहत्तर दो चौहत्तर सात नौ सौ सोलह। बेटा ये तीन हो गया, ये आठ हो गया, आठ एक नौ पाँच चौदह एक हो गया, छः छः बारह पंद्रह आ जाएगा, पंद्रह एक चार तीन सात आठ एक नौ हो जाएगा, और ये वन हो जाएगा, ये सिक्स हो जाएगा। देखो ये क्या है पॉइंट टू नाइन और ये क्या है पॉइंट टू सेवन, तो चार अंकों के बाद पॉइंट लगा दो, तो ये one sixty nine point five four point five four eight three, five four eight three होगा। और उसको इधर ले आओ तो माइनस वाले को minus one sixty nine point five four. अब घटा दो यहाँ पे, ठीक है ना। आप चाहें तो बैलेंस करने के लिए क्या करें, जो गलती ना हो इसके लिए यहाँ पे दो ज़ीरो और लगा सकते हैं। अब आप यहाँ पे घटाइए इसको, हम्म, तीन माइनस ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा, आठ माइनस ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा, चार माइनस चार ज़ीरो हो जाएगा, पाँच माइनस पाँच ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है ना। फिर one sixty nine one sixty nine ये ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है ना, सब ज़ीरो हो रहा है। One sixty nine point five, अच्छा सॉरी एट थ्री वहाँ आएगा ना, ज़ीरो कहाँ से हो गया, यहाँ पर एट थ्री होगा ना, <laughs> सॉरी, ठीक। तो थ्री माइनस ज़ीरो थ्री होगा, एट माइनस ज़ीरो एट हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये point zero zero point zero zero eight three आ जाएगा, बाकी इधर सब कट जाएगा। तो point zero zero eight three किस में है बेटा, नन ऑफ these में है, ठीक है ना, किसमें है बेटा, नन ऑफ these में आएगा ये, ठीक है, ओके क्लियर है। ये बेटा मल्टीप्लिकेशन नहीं अवॉइड हो रहा है यहाँ पे, कुछ भी कर लीजिए, ये करवाना ही चाहता है। हम्म, और आपको जैसे भी मल्टीप्लिकेशन आता है, मेरे ख्याल से इस इस केस में तो इससे बेहतर कोई नहीं होगा, ठीक है ना, ओके। चलिए आगे चलते हैं और चेक करते हैं। हम्म, नेक्स्ट वाला प्रश्न यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ध्यान दीजिए।
ये देखो घातांक के नियम से ये दोनों आपस में से कट जाएंगे, तीन और तीन कट जाएगा, दो और दो कट जाएगा, तो ये थ्री एट डबल फोर आ गया। तो इसका हमें स्क्वायर रूट निकालना होगा, ठीक है ना। तो थ्री एट डबल फोर का अगर स्क्वायर रूट निकालें तो ये आपका चार आ रहा है, तो दो होगा या आठ होगा, और ये छः के स्क्वायर ज़्यादा है, छः सत्ते कितना होता है, बयालीस होता है, तो अड़तीस बयालीस से कम है तो कम वाला लेंगे तो ये सिक्सटी टू आ जाएगा इसका स्क्वायर रूट। तो इसका स्क्वायर रूट सिक्सटी टू हो गया, ठीक है ना। और डिवाइडेड बाई थर्टी वन है, डिवाइडेड बाई थर्टी वन बराबर x square minus seventy nine. Thirty one से कितनी बार कट जाएगा, ये दो बार कट जाएगा, तो दो प्लस सेवेंटी नाइन हो गया बराबर एक्स स्क्वायर, यानी कि एक्स स्क्वायर बराबर कितना हो गया बेटा, एट्टी वन हो गया, यानी एक्स बराबर प्लस माइनस नाइन, यानी कितना आएगा, नाइन आ जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन रहा बेटा, चार वाला रहा, ऑप्शन नंबर चार वाला, ठीक है, ओके क्लियर। बाकी ये देखो दो बटे तीन, तीन बटे दो कट जाएगा, वो बचेगा नहीं, ठीक है। अगला वाला, अब यहाँ पर बेटा हमेशा डिवीजन को ना बेटा मल्टीप्लाई में ही चेंज करके हल किया करो, हमेशा डिवीजन हमेशा मल्टीप्लाई में चेंज होकर ही हल होगा। तो चौबीस है और ये मल्टीप्लाई फोर बाई वन होगा, तो मल्टीप्लाई में चेंज करने पे नंबर ये बदल उल्टेगा, और multiply one upon twenty four है, ये न्यूमरेटर का हाल हो गया। डिनोमिनेटर में चलो पच्चीस डिवाइड है तो मल्टीप्लाई करो फाइव बाई वन, और ये multiply one upon twenty five करो, तो ये ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फोर कट जाएगा, ये ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव कट जाएगा, ऊपर फोर हुआ नीचे फाइव हुआ, पाँच अट्ठे चालीस, जीरो पॉइंट एट, कितना जीरो पॉइंट एट, ठीक है ना। तो ये आ गया जीरो पॉइंट एट। तो मल्टीप्लिकेशन के देख रहे हैं हम लोग, ज़्यादा प्रश्न इस एसटी में हम लोग को देखने को मिला है, ठीक है। चलिए आगे चलें बेटा, नेक्स्ट वाला। तो उसको देखिए A plus B A minus B भी कर सकते हैं, ए स्क्वायर माइनस बी और ए प्लस ए प्लस बी है, तो इसको ऐसे भी कर सकते हैं हम लोग। हम्म सेवन टू भी है और उधर माइनस कर लेते हैं, ठीक है ना। चलो तो यहाँ पे क्या है बेटा, twenty one point six A plus B A minus B करो, क्योंकि ये A square minus B square हो रहा है, तो twenty one point six plus of minus seven point, अच्छा डिवाइड है, ओके डिवाइड है बेटा, एक काम करो ना, डिवाइड है तो स्क्वायर भी मत करो, ठीक। तो आप इसको क्या कर लो, ट्वेंटी वन पॉइंट सिक्स कर लो और इसको भी ट्वेंटी वन पॉइंट सिक्स कर लो, और नीचे से माइनस सेवन पॉइंट टू का होल स्क्वायर, तो होल स्क्वायर तो माइनस को प्लस बना देगा, seven point two into seven point two ये आ जाएगा।
और इसको तो माइनस ही कर लो बेटा, इंटू क्वेश्चन मार्क की जगह एक्स कर दिया, बराबर। अब इसको माइनस कर लीजिए तो छः माइनस नौ, छः माइनस नौ माइनस तीन, माइनस तीन को पॉजिटिव बनाओ सात हो जाएगा। चलो यहीं लिख देता हूँ मैं, छः माइनस नौ ये सात हो जाएगा, ठीक है ना। बगल में कम कर दिया दो, दो माइनस जीरो दो हो गया पॉइंट, ठीक है ना, ये भी हो गया। तो तीन माइनस छः माइनस तीन सात, सात माइनस सात जीरो, ठीक है ना, चार माइनस दो दो, और ये जीरो जीरो हो जाएगा, पंद्रह पंद्रह कट जाएगा, दो सौ सात दशमलव दो सात। तो ये कितना आ जाएगा बेटा, दो सौ सात दशमलव दो सात आ जाएगा, ठीक है। अब इसको यहाँ पर डिवीजन वाला काम कर लें हम लोग, ठीक है ना। तो बारह, अगर बारह से ले बारह अट्ठे छियानवे हो जाए, चलो ठीक है। तो एक काम करो, पॉइंट को आप बैलेंस भी कर सकते हो, तो कोई दिक्कत भी नहीं है, आपका पॉइंट हट जाएगा ये, ठीक है। तो बारह छंग बहत्तर हो जाएगा और बारह एक कम बारह, बारह अट्ठे छियानवे। इसी तरह बारह छंग बहत्तर हो जाएगा, बारह एक कम बारह, बारह, बारह एक कम बारह, आठ और नौ, बारह अट्ठे छियानवे। अभी छः से कितनी बार हो जाएगा, तीन बार हो जाएगा, और छः से तीन बार हो जाएगा, तो तीन त्रिक के नौ हो गया। तो nine x is equal to कितना आ गया, दो सौ सात दशमलव दो सात। अब नौ से देखो काटना ही है, तो नौ दूनी अट्ठारह हो गया, नौ त्रिक सत्ताईस हो गया, दशमलव दो आया, जीरो बढ़ाया तीन, तो twenty three point zero three कितना रहा बेटा, twenty three point zero three, option number one, ठीक है ना। तो अगर बीच में माइनस होता है ना, तब हम लोग A square minus B square वाला काम करते हैं, ठीक है ना। ओके, चलो आगे चलते हैं। ये पॉइंट बैलेंस हो गया था, दस से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करोगे इसमें करोगे तो हट जाएगा, तो उसको हम लोगों ने इग्नोर करते हुए काम किया है, ठीक है। पूरा काम हम लोगों ने क्या किया, इग्नोर करते हुए। तो चलिए आगे चलते हैं। प्लस माइनस है तो यहाँ पर जोड़ घटा लेते हैं, सबको उधर ही ले चलते हैं, फिर काम करते हैं। तो x बराबर लिख लेते हैं पहले six nine eight nine four, तो प्लस हो जाएगा फोर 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 वन और प्लस हो जाएगा थ्री टू वन, प्लस हो जाएगा ट्वेंटी और माइनस हो जाएगा फाइव ट्वेंटी, ठीक है ना। तो इसको चाहें तो आप माइनस फाइव हंड्रेड भी लिख सकते हैं, तो इजी हो जाएगा। इसको क्या लिख लो, माइनस फाइव हंड्रेड लिख लो। चलो एक काम करो, अभी हम जोड़ घटा लेते हैं। तो यहीं पे अब हम लोग सिंप्लीफाई करें तो चार प्लस एक पाँच, पाँच एक छः, छः छः, ठीक है ना। नन ऑफ these भी है। हम्म, तो वैसे भी आपका पॉइंट वाला आएगा नहीं।
इसमें छः है नहीं और इसमें छः है नहीं, ठीक है ना। या तो चौथा होगा या तो नन ऑफ दीज, ये नन ऑफ दीज ही हमें फंसा रहा है बस, और कोई नहीं, ठीक है ना। तो नौ और चार तेरह, तेरह और दो पंद्रह, पंद्रह और दो सत्रह, सत्रह माइनस दो पंद्रह, पंद्रह का पाँच कैरी एक, आठ एक नौ, नौ चार तेरह, तेरह तीन सोलह, सोलह माइनस पाँच, सोलह माइनस पाँच हो गया ग्यारह, ग्यारह का एक कैरी एक, नौ एक दस, दस चार चौदह, चौदह का चार कैरी एक, छः एक सात, बस सात, seven four one five six, option number चार, ठीक है। नन ऑफ दीज की वजह से हम लोग को पूरा करना पड़ रहा है, नहीं तो पहले डिजिट छः आते ही शायद येलो कलर नहीं दिख रहा हो, ये हम लोगों ने काट दिया था, ठीक है ना। पहले डिजिट छः आते ही ये काट दिया था, येलो कलर ना दिखा होगा तो रेड से दिखा दिया, ठीक है। सेवन फोर वन फाइव सिक्स, तो जोड़ना घटाना था केवल। हम्म, आगे बात करें, हम्म, नेक्स्ट वाला। अब यहाँ पे क्या है बेटा, यहाँ पर है आ, फिर से परसेंट का मतलब कितना होता है बेटा, एक बटा सौ होता है। तो ये वाला परसेंट और ये दो जीरो कट जाएगा तो ये सिक्स एक्स आ जाएगा। इसी तरह ये वाला परसेंट और ये वाला जीरो कट जाएगा तो thirty point five into eighteen हो जाएगा। तो इसको हम लोग क्या लिख लें, इसको हम लोग लिख लेते हैं सिक्स और क्वेश्चन मार्क की जगह एक्स लिख लेते हैं, plus thirty point five into eighteen कर लेते हैं तो अठारह पच्चीस नब्बे हो जाएगा, अठारह तिया चौवन हो जाएगा, तो fifty four point nine zero, अठारह पच्चीस नब्बे, जीरो नौ जीरो नौ, अठारह तिया चौवन, एक ही अंक के बाद पॉइंट लगेगा ना बेटा, दो पॉइंट दो अंक के बाद नहीं, तो नाइन जीरो क्योंकि एक ही पॉइंट के बाद है। और ये बराबर क्या हो जाएगा, सत्ताईस का स्क्वायर कितना होता है, सात सौ उनतीस और plus one forty seven, one forty seven. तो चलो अब ऐसे ही घटाओ तो इसको जैसे मिला है आपको वैसे ही घटाते हैं हम लोग, ठीक है। सिक्स एक्स बराबर लिखेंगे हम लोग, तो सिक्स एक्स बराबर नौ सात सोलह, सोलह माइनस नौ सात, दो चार दो छः, छः माइनस चार दो, सात एक आठ, आठ माइनस पाँच तीन, तीन सौ सत्ताईस। तो एक्स बराबर छः पंजे तीस, ठीक है ना, छः पंजे तीस, छः चौके चौबीस, छः पंजे तीस, fifty four point five, option number none of these. देखो तो option number none of these आ रहा है ना, okay okay, option number none of these, ठीक है बच्चों।
आगे चला जाए तो कुछ चीज़ें हैं जो आपको वो विजुअली ही करनी है, अब ये नहीं कि स्टेप बाय स्टेप सारा लिखते चलें, लंबा जाएगा ना बेटा, वैसे इसे आपका बहुत ज़्यादा मेहनत पड़ जाएगी। चलिए आगे चलते हैं, इसको क्लियर करके, सॉरी क्लियर ही क्यों करना था, कोई बात नहीं, चलो आगे। अब आ जाते हैं इस डी आई पे आ जाते हैं अब हम लोग। तो इसमें क्या दिया गया है, कैलकुलेशन वाला थोड़ा सा है, ध्यान दीजिएगा। इसमें क्या है, इसमें दिखाया गया है study the following table and give the answers of the question. Total number of players दिए गए हैं different sports of a country and percentage दिया है फीमेल का। परसेंटेज किसका दिया है, फीमेल का, ठीक है ना। तो बेटा फीमेल का परसेंटेज अगर 45 है तो मेल 55 हो जाएंगे। इसी तरह यहाँ पे 65 मेल हो जाएंगे, यहाँ पे कितने हो जाएंगे, सौ में से बीस अस्सी, अस्सी सतहत्तर हो जाएंगे। इसी तरह यहाँ पर 35 हो जाएंगे, इसी तरह यहाँ पर 56 हो जाएंगे और यहाँ पे 60% हो जाएंगे। तो ये अगर फीमेल का परसेंटेज है तो ये मेल का परसेंटेज हो जाएगा और ये टोटल नंबर ऑफ प्लेयर हैं जिसमें मेल प्लस फीमेल होंगे, ठीक है ना। तो ये football, hockey, cricket, badminton, swimming और रेसलिंग का है। Total number of players in different sport and percentage of female. तो इसका मतलब 840 का 45% निकालेंगे तो फीमेल की संख्या आएगी और 840 का 55% निकालेंगे तो मेल की संख्या आएगी। इसी तरह 220 का 35% निकालेंगे तो फीमेल आएगा, 65% मेल आ जाएगा एंड सो ऑन। पहला क्वेश्चन अगर हम लोग देखें तो पहले क्वेश्चन में निकालना है, रेशियो निकालना है फीमेल का क्रिकेट और फीमेल स्विमिंग। तो देखो फीमेल क्रिकेट फीमेल स्विमिंग, तो फीमेल क्रिकेट, क्रिकेट कितना है, ये रहा 900 रहा। अब 900 का कितना परसेंट करोगे बेटा, 23% करोगे ये, और रेशियो में चलो, ठीक है ना। स्विमिंग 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 में 450, 450 का कितने परसेंट फीमेल है, 44%, चौवालीस बटे सौ कर देंगे। अब जो कट रहा है उसको काटिए, ठीक है ना। तो पैंतालीस दूनी नब्बे हो जाएगा और दो से ये दो बार कट जाएगा तो तेईस संबंधे बाईस आ जाएगा। आंसर कितना रहेगा बेटा, तेईस संबंधे बाईस, यानी कौन से ऑप्शन जा रहे हैं बेटा, तेईस बाईस, ये ऑप्शन नंबर तीन पे जा रहे हैं हम लोग, ठीक है ना। तो सिंपली आपको कैलकुलेशन करना था, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। हम्म, क्लियर बच्चों? अगला चलें, नेक्स्ट वाला। अब इसमें क्या रखा है, इसमें क्या दिया है, क्या दे रखा है, total number of males in football and wrestling, ठीक है ना। तो total number of males in football and wrestling निकालना है। तो फिर से उठाइए तो डेटा को, फुटबॉल में 840 है, 840 के 45% फीमेल है, तो मेल कितने हो जाएंगे, 55%।
प्लस, क्योंकि टोटल निकालना है, रेसलिंग का मेल निकालना है, रेसलिंग में टोटल कितने हैं 540, और 540 का कितना 60%। अब इस बार रेशियो नहीं निकालना है, इस बार टोटल कैलकुलेशन करना है आपको, ठीक है ना। तो एक ज़ीरो तो आप यहाँ से हटा लीजिए, पाँच से ये ग्यारह बार कर लीजिए, पाँच से ये दो बार कर लीजिए और दो से इसको काट लीजिए फोर्टी टू, और ग्यारह से मल्टीप्लाई कर दीजिए, दो हो जाएगा, छः हो जाएगा, चार सौ बासठ, और यहाँ से तो दो ज़ीरो हट जाएगा तो छः पंजे तीस हो जाएगा, तीन सौ चौबीस। ऐड कर लीजिए, चार दो छः हो जाएगा, छः दो आठ, चार तीन सात, द हॉली नंबर, हाँ सात सौ छियासी, नन ऑफ दीज में है, ठीक है ना, सेवन एटी सिक्स आ जाएगा। ओके बच्चों, चला जाए अगला, नेक्स्ट चले, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन देख लो इसको आप, बस परसेंटेज निकालना था और कैलकुलेशन करना था। आगे चले नेक्स्ट वाला। अब इसमें क्या दिया है बेटा, टोटल प्लेयर बैडमिंटन, बैडमिंटन का टोटल प्लेयर 360 है। Approximately what percent of total players in hockey, hockey में टोटल प्लेयर कितने 220, तो ये रेशियो में कर लो एक बार पहले, तो ये हम 18 संबंधी 11 लिख सकते हैं। कितना लिख सकते हैं, 18 संबंधी 11, दो से काट के, तो पहला वाला दूसरे का कितना परसेंट है, तो 18 जो है 11 का कितना परसेंट है, ये अप्रॉक्स पूछा है। तो बेटा ये बताओ, 11 से अगर काटोगे तो कितनी बार जाएगा, ग्यारह एक कम ग्यारह और सात बचेगा ग्यारह छंग, ठीक है ना, अट्ठारह हज़ार ना, हाँ देखो तो वन सिक्स, तो ऑप्शन नंबर कौन सा जा रहा है, चार जा रहा है, वन सिक्स उसी में और किसी में नहीं है, ठीक है, तो वन सिक्सटी फोर अप्रॉक्स हो जाएगा। हम लोगों ने ऑप्शन देख लिया, पूरा कैलकुलेट नहीं किया, ठीक है ना, हम लोगों ने ऑप्शन देख लिया। हम्म, वन और सिक्स देखो ग्यारह एक कम ग्यारह, सात ग्यारह छंग छाछठ हो जाएगा, तो वहीं से हम लोगों ने देख लिया कि भैया वन के बाद सिक्स उसी ऑप्शन में है, ठीक है। अप्रॉक्स जाना है ना, इसलिए क्या जाना है, अप्रॉक्स जाना है। वन सिक्सटी थ्री पॉइंट समथिंग आएगा जो भी है, ठीक है ना, तो उसको वन सिक्सटी थ्री पॉइंट फाइव के ऊपर आएगा तो जोड़ लेंगे उसमें उधर ले आके, ठीक है। चलें आगे नेक्स्ट वाला। अब हमें निकालना है रेशियो निकालना है number of female in badminton, ratio निकालना है। बैडमिंटन की फीमेल लीजिए आप, बैडमिंटन में कितने 360 और इसमें फीमेल कितने हैं पैंसठ परसेंट। अब इसका रेशियो निकालना है। अच्छा बैडमिंटन एंड हॉकी टुगेदर, ओहो बैडमिंटन एंड हॉकी टुगेदर 220 का पैंतीस परसेंट, ये हो गया। अब इसका रेशियो निकालना है, इस टू करिए, इसका रेशियो निकालना है इन्हीं में मेल का, तो क्या हो जाएगा 360 का 35 परसेंट, क्योंकि पैंसठ फीमेल है, और फिर 220 का पैंसठ परसेंट। परसेंटेज इधर उधर हो गया है बस, और कुछ नहीं। हाँ, कैलकुलेशन तो करना ही पड़ेगा इसमें, ठीक है ना, कैलकुलेशन यहाँ पे करना ही पड़ेगा, तो इस कैलकुलेशन को कर लीजिए, ठीक है ना, ओके। तो अगर इस कैलकुलेशन करेंगे तो 100 तो वैसे भी कॉमन आ रहा है, 100 जो है वैसे भी कॉमन आ रहा है, ठीक है ना, ओके। उसके बाद 100 अगर कॉमन आ जाएगा, सब सिंप्लीफाई वगैरह करेंगे तो बेटा एक, एक क्वेश्चन का सिंप्लीफिकेशन हम आप पे छोड़ते हैं, थोड़ा सा सिंप्लीफाई करना है सब, जीरो मल्टीप्लाई वगैरह करके, तो आपको ऑप्शन कौन सा मिल जाएगा, पहला वाला 311 संबंधित 269, ठीक है ना, ये आंसर हो जाएगा। इतना तो आप कर लेंगे, पीछे कैलकुलेशन आप काफ़ी किए तो इस कैलकुलेशन को आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है ना। लॉजिक बाकी क्लियर है, ठीक है ना। पैंसठ परसेंट मेल, पैंतीस परसेंट फीमेल, पैंतीस परसेंट फीमेल, पैंसठ परसेंट मेल और रेशियो निकाल लिया, ठीक है बेटा। आगे चलते हैं नेक्स्ट वाला। आ, यहाँ पे क्या दिया है, total number of player in all the game together, what is the total number of the players in all the game together. तो बेटा सबको जोड़ना है आपको, क्या करना है, सबको जोड़ना है, ठीक है ना। तो सबको जोड़ दोगे, इन्हीं सबको जोड़ना है, तो इन सबको जोड़िए तो ये कितना आ जाएगा, तैंतीस दस आएगा बेटा। जोड़ तो लोगे ही, एडिशन तो काफ़ी किए हैं पीछे ना, ये सिंपली जोड़ना है, इसमें कोई लॉजिक तो है नहीं, ठीक है ना। तो लॉजिक है नहीं तो आप इसको यहाँ पे कर लीजिएगा, ठीक है। आगे चला जाए बच्चों, ठीक है ना। अब कुछ आपके सीरीज के क्वेश्चंस हैं उनको देख लेते हैं हम लोग। तो इसमें क्या है बेटा, देखिए तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ये क्या है, इसको अगर आप गौर करें, थोड़ा सा याद करो तो 961 क्या है बेटा, 31 का स्क्वायर है कि नहीं, बोलो। 931 जो है किसका स्क्वायर है, 31 का स्क्वायर है। अब इसको देखोगे तो ये देखो, ये आपका है 34 का स्क्वायर, ठीक है ना। इसको चेक करो, अब ये किसका स्क्वायर है, 4 आना चाहिए, हाँ आठ अट्ठे चौंसठ हो सकता है, तो यहाँ से यहाँ जाने में 3 बड़ा है, तीन दूनी छः, ठीक है ना। यहाँ कितना आना चाहिए, देखो वहाँ 4 आना चाहिए ना, ठीक है ना। तो 34 का है, तो 34 के बाद देखो यहाँ पे ये अड़तीस का स्क्वायर है, वैसे याद होगा आपको। देखो तो इकतीस से चौंतीस होने में तीन बढ़ा है, चार, अब फिर यहाँ चार बढ़ा है, इसका मतलब तीन बढ़ा है, चार बढ़ा है, पहले देखो तीन बढ़ा है तो इकतीस चौंतीस में, फिर चार बढ़ा है यानी पाँच बढ़ेगा, तो इसमें पाँच बढ़ा तो देखो उसका स्क्वायर निकल भी रहा है, आठ पाँच तेरह, तिरालीस का स्क्वायर है भी ये। एक बार चेक कर लो, देखो तिरालीस का स्क्वायर है ना। इसी तरह फिर देखो फिर से तीन बढ़ा, चार बढ़ा, पाँच बढ़ा, तो अब छः बढ़ा, तो इसमें छः करो, देखो ये उनचास का स्क्वायर है, मतलब यहाँ पे छः, यहाँ पे पाँच और यहाँ पे चार, यहाँ पे तीन, तो यहाँ दो कम करो, दो कम करोगे तो ये ट्वेंटी नाइन का स्क्वायर आना चाहिए, और ट्वेंटी नाइन का स्क्वायर आप लोग को मालूम है कितना होता है, एट फोर्टी वन। तो ये स्क्वायरिंग पर बेस्ड हो गया। ये क्या हो गया बेटा, स्क्वायरिंग पे बेस्ड हो गया, ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है ना। अगला वाला देखो तो, ठीक चेक करें बेटा, अगर हम लोग यहाँ पे ध्यान दें, इसको मैं एक बार लिख देता हूँ, one five two five five two question mark four one six one zero two thirty two और फोर्टीन, ये है। तो बेटा अगर मैं इसमें अगर मैं इसमें बारह कम कर दूं, नहीं बारह न कम करूं, यहाँ से कितना हो रहा है और यहाँ से कितना हो रहा है और यहाँ से, अगर देखो, अगर अगर हम लास्ट से देखना शुरू करें, बत्तीस से अगर चौदह जाएं, क्या बेटा बत्तीस से अगर हम चौदह जाएं, एकदम लास्ट वाला दिख रहा है, तो अगर मैं यहाँ पर चौदह दूनी अट्ठाईस होता है, तो अगर मैं चार कम कर दूं, तो चार कम कर दूं यानी टू इंटू टू, और अट्ठाईस को दो से काट दें, ध्यान देना, अगर मैं बत्तीस में चार कम करके बत्तीस में चार कम करके आधा कर दूं तो चौदह आ रहा है। इससे देखो कुछ पकड़ में आ रहा है क्या? अगर इससे कुछ पकड़ में आ जाए तो हमारा काम बन जाएगा भैया, ठीक है ना। अब यहाँ पर अगर हम यहाँ पर दो गुणे तीन कर दें, छः कम कर दें, छः कम किया तो देखो कितना हो रहा है, छः कम किया तो आपका हो रहा है नाइन्टी सिक्स, और नाइन्टी सिक्स को थ्री से डिवाइड करो, देखो बत्तीस तिया छियानवे होता है, ये भी हो गया। लास्ट से चल रहे हैं हम लोग। इसी तरह यहाँ पर भी वैसे ही करो, वहाँ दो आ रहा है, यहाँ तीन आ रहा है, तो देखो यहाँ चार आ रहा है, तो टू इंटू फोर, चार दूनी आठ, आठ कम करो तो चार सौ आठ, चार सौ आठ को चार से डिवाइड करो, हाँ एक सौ दो बन रहा है, तो बन गया यहाँ पे, ठीक है ना। इसी तरह अब यहाँ पे कितना आना चाहिए आपका, दो गुणे देखो तीन चार, यहाँ पाँच आना चाहिए, तो दस कम करने के बाद आपको किससे डिवाइड करना होगा, पाँच से, चेक करना पड़ेगा नंबर निकालने के बाद। तो यहाँ पाँच हो गया, चार पाँच छः, तो दो गुणे छः, बारह कम करने के बाद आपको छः से डिवाइड करना है। तो बारह अगर कम करेंगे इसमें, देखो तो बारह कम करेंगे तो one two five four zero आएगा, और छः से काटेंगे तो छः दूनी बारह, जीरो, छः नवा चौवन और जीरो, टू जीरो नाइन जीरो आ रहा है। तो लास्ट वाला अगर देखते हैं आता है कि नहीं, तो फिर से इसको छः से डिवाइड करो तो फिर से पहले मैंने क्या किया, बारह कम किया तो इतना आया छः, छः दूनी बारह, छः नवा चौवन और जीरो। अब क्या है, दस कम करो तो दस कम करोगे तो कितना आ जाएगा टू जीरो एट जीरो और पाँच से डिवाइड करो। इसको मैं लिख देता हूँ यहीं पे, इसको अगर हम पाँच दूनी दस कम करें तो टू जीरो एट जीरो आ रहा है। अब टू जीरो एट जीरो को पाँच से काटते हैं तो पाँच चौके बीस, हाँ आ गया, सही है। यानी ऑप्शन नंबर कौन सा आ गया आपका, टू जीरो नाइन जीरो वाला, two zero nine zero option number three, ठीक है ना, ओके क्लियर। चलो अगला वाला चले हम लोग, हम्म सिक्स एट नाइन टू वन, ठीक है ना, और फाइव जीरो सिक्स फाइव थ्री, ठीक। और फिर क्या है, ये भैया बड़ा खतरनाक सा लग रहा है। हाँ, अगर आपको स्क्वायर क्यूब अगर याद है तो काम चल जाएगा, अगर स्क्वायर क्यूब याद है तो काम चल जाएगा, अगर स्क्वायर क्यूब नहीं याद है तो नहीं चल पाएगा काम, ठीक है। अगर आप गौर करें, अगर आप गौर करें तो थोड़ा सा पैटर्न ही हम सोच रहे हैं अभी क्या आएगा यहाँ पे। सिक्स एट नाइन टू वन ये किसका क्यूब हो सकता है, वन आ रहा है। ये देखो याद अगर हो तो ये है फोर्टी वन का क्यूब, ये किसका क्यूब है, फोर्टी वन का क्यूब, याद करिए ये फोर्टी वन का क्यूब है अगर आपको याद हो। अगला वाला अगर चेक करेंगे तो ये बेटा ये सैंतीस का क्यूब है, ये किसका क्यूब है, सैंतीस का क्यूब है, ठीक है ना। और अगला वाला अगर चेक करें तो अगला वाला अगर चेक करें हम तो ये थर्टी वन का क्यूब है, हाँ याद करिए थर्टी वन का क्यूब है। तो चेक करो तो इकतालीस से सैंतीस अगर गए हैं तो चार कम हुआ है, चार कम होने के बाद छः कम हुआ है। अब देखो आठ कम करके देखो तो आठ अगर कम करोगे तो क्या ये तेईस का क्यूब बन रहा है, नौ नौ त्रिक सत्ताईस इकतीस, अच्छा ये कितना कम हुआ है, ये तीन कम हुआ है, नहीं चार कम हुआ है, चार के बाद छः कम हुआ है, छः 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 के बाद इकतीस इकतीस।
चलो क्यूब भी देख लेते हैं। ये तो तेईस का बन नहीं रहा है ना, ये किसका बन रहा है, तो सेवन ट्वेंटी नाइन आ रहा है, तो ये ट्वेंटी नाइन का क्यूब बन रहा है। क्यूब रूट निकालो यार, क्यूब रूट बताया है ना, ठीक है ना। आपको क्या करना होता है, इधर तीन डिजिट लेना है, वन किसके क्यूब लास्ट में वन, और ये किसके क्यूब से ज़्यादा चार, बस सीधे हम ऐसे ही निकाल रहे हैं, ठीक है, बस वही सोचना पड़ रहा है और कुछ क्या है। अब देखो ये नौ का क्यूब के लास्ट में नौ आता है और ये चौबीस किसके क्यूब से ज़्यादा दो, तो ये तीन का सत्ताईस हो जाएगा। यही तरह ये किसके क्यूब के लास्ट में आता है, ये सेवन किसके क्यूब के लास्ट में आता है। अब ये सब बोलना तो नहीं ना पड़ेगा बेटा, यहाँ पे क्यूब रूट तो एक लाइन का बताया है, तो इसका क्यूब रूट निकालोगे तो ये सात, सात किसके क्यूब के लास्ट में आता है बताओ, सात किसके क्यूब के लास्ट में आता है, किसी के आता है कि नहीं आता है? देखो तो आपका तीन के क्यूब के लास्ट में आता है, और ये बारह किसके क्यूब से आता है दो, तो तेईस का क्यूब, तो इसका मतलब अगला कितना बनना चाहिए उन्नीस का क्यूब, अगला क्या क्या बनना चाहिए उन्नीस का क्यूब, और नौ नौ इक्यासी सात सौ उनतीस लास्ट में नौ आना चाहिए, और उन्नीस का क्यूब कितना होता है six eight five nine. Cube root निकाल कर देख लो तो ऑप्शन नंबर टू, ठीक है ना। क्या हो रहा है इकतालीस से सैंतीस हो रहा है, कितना कम हुआ बेटा देख लो तो, यहाँ से यहाँ क्या कम हुआ इकतालीस से अगर सैंतीस हुआ कितना कम हुआ चार, और फिर सैंतीस से ये हुआ तो छः कम हुआ, फिर कितना कम हुआ फिर चार कम हुआ, फिर कितना कम हुआ फिर छः कम हुआ, यानी फिर चार कम होगा। नंबर में अगर आप देखें जो बेस वाला नंबर है चार छः चार छः का पैटर्न चल रहा है, ठीक है ना। ओके समझ गए, क्यूब रूट निकालने आना चाहिए बस वही है। अब अगला वाला देख लो वन फिफ्टी नाइन एक सौ दस जो भी है आपका, ठीक है ना। तो इसको एक बार सोचो तो हम भी सोच ही रहे हैं। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, अगर डिफरेंस अगर हम देखें, एक बार लिख देता हूँ वन फिफ्टी नाइन एक सौ दस seventy four forty nine question mark और ट्वेंटी फोर। तो यहाँ देख रहे हैं तो फोर्टी नाइन की कमी आ रही है, यहाँ किसकी कमी आ रही है छत्तीस की कमी आ रही है। ये देखो ये कम हुआ है और ये भी कम हुआ है, और यहाँ देख रहे हैं तो ये देखो पच्चीस की कमी, बिल्कुल पच्चीस की कमी आ रही है। तो हम देख रहे हैं तो ये सात का स्क्वायर है, ये छः का स्क्वायर है, ये पाँच का स्क्वायर है, यानी अगला नंबर किसका आने वाला है चार के स्क्वायर का, यानी कि सोलह कम कर दीजिए इसमें, ठीक है। अगर पचास होता सोलह कम करे चौंतीस, तो ये पैंतीस आ जाएगा। अगला नंबर किसका होगा, अगला नंबर हो जाना चाहिए पाँच चार तीन का स्क्वायर, यानी नौ कम होना चाहिए। पैंतीस में नौ कम करिए।
गड़बड़ हो रहा है, वहाँ गलत लिखे हैं। नौ माइनस छः कितना होता है, नौ माइनस छः तीन होता है, तैंतीस होगा ना, ये कम करना था ना, ये तैंतीस होगा, ठीक है ना। फिर नौ कम किया तो चौबीस हो गया, तो ऑप्शन नंबर एक हो गया। कौन सा ऑप्शन हो गया, एक हो गया, ठीक है ना। इसी तरीके से अब एक और देख लीजिए, one twenty, fifteen and so on. तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे अगर देखेंगे, लिख देता हूँ एक बार, वन ट्वेंटी, फिफ्टीन, एक सौ पाँच, seventeen point five, question mark, twenty one point eight seven five और sixty five point six two five, ठीक है ना। तो पंद्रह अट्ठा एक सौ बीस होता है, डिवाइड बाई एट हो रहा है, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच होता है, अरे वाह, आठ सात, और फिर क्या आना चाहिए, डिवाइड सिक्स हो रहा है क्या, देख लो तो, तो छः कम छः, छः सत्ते बयालीस, छः पंजे तीस, बिल्कुल, यानी यहाँ पर अब इंटू क्या होना चाहिए, आठ सात छः यानी पाँच, तो ये हो जाएगा पाँच पच्चे पच्चीस, दो सत्रह पच्चे पचासी, छियासी सत्तासी, एट्टी सेवन पॉइंट फाइव आना चाहिए। कितना आना चाहिए बेटा, एटी सेवन पॉइंट फाइव आना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, टू। आगे का हम नहीं चेक करें, आप आगे का चेक करिएगा, ठीक है ना, एटी सेवन पॉइंट फाइव। बाकी आगे का आप देख लीजिएगा। इसके बाद डिवाइड होना चाहिए चार से, इसके बाद मल्टीप्लाई होना चाहिए तीन से, ठीक है ना, इसको आप देख लीजिएगा। ओके, तो आज के सेशन में इतना ही, ठीक है ना। होप सो आप लोग एस टी कर रहे हैं और करते रहिएगा, और इसको अपने सिलेक्शन में इसका योगदान, इसको सब कम मत समझिएगा, सिलेक्शन में इसका बहुत योगदान है और इसका योगदान दिलवाते रहिएगा आपके अपनी तैयारी में। आज के लिए इतना ही बच्चों, मिलते हैं अगली एस टी में next week. Thank you.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.